सेवन्थ क्लास सुमध्यान्हम नमो नमः। आइए आज हम संप्रदान कारक के बारे में जानते हैं कि संप्रदान कारक किसे कहते हैं। पहले की वीडियो में मैंने आपको अन्य कारकों के बारे में बताया था। अब हम संप्रदान कारक के बारे में पहले के जो कारक थे, कर्ता, कर्म और करण, उन तीन कारकों पे चर्चा हो चुकी है। आज हम संप्रदान कारक के ऊपर चर्चा करेंगे कि संप्रदान कारक कहते किसे हैं। संप्रदान का मतलब क्या होता है? संप्रदान का मतलब होता है किसी को, किसी के लिए कोई व्यक्ति अगर हम, कोई वस्तु अगर हम देते हैं तो उसे हम संप्रदान कहते हैं, यानी दान करना, देना ही संप्रदान है। दान आदि कार्य या क्रिया जिसके लिए की जाती है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। दान आदि कार्य या क्रिया, देखिए कार्य और क्रिया दो बात हो रही है, एक कार्य होती है एक क्रिया होती है। जब हम कोई क्रिया या कार्य करते हैं, ठीक है, तो कोई क्रिया या कार्य कोई कर्ता करता है, लेकिन वह जो क्रिया या जो कार्य है वह कर्ता के द्वारा जिसके लिए की जा रही है उसे ही संप्रदान कहते हैं। ठीक है, दान जो क्रिया है, दान का मतलब देना जो क्रिया है, किसी के लिए कोई वस्तु हम किसी को देते हैं तो किसी के लिए देते हैं, ठीक है, तो किसी के लिए कोई कार्य या क्रिया किया जाए, ठीक है, कार्य या क्रिया की जाए, ठीक है, तो उसी को ही संप्रदान कहते हैं। जिसके लिए कार्य या क्रिया हो रही है उसी को ही संप्रदान कहा जाता है। उदाहरण से समझिए, रमेश के लिए फल दो। अब देखिए संप्रदान का लक्षण क्या है? दान आदि कार्य या क्रिया जिसके लिए की जाती है उसे संप्रदान कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए तो दान क्रिया है, ठीक है, तो दान कार्य है वो किसके लिए किया जा रहा है? रमेश के लिए किया जा रहा है, ठीक है। जो फल दो, फल देना, जो देना जो क्रिया है, मतलब दान जो क्रिया है वो किसके लिए हो रही है? रमेश के लिए, मतलब रमेश को फल दिया जा रहा है, ठीक है। तो क्रिया या कार्य जिसके लिए होता है, ठीक है, दान जो, दान जो क्रिया है, जो दान जो कार्य है, देना जो कार्य है, वह कार्य जिसके लिए होता है। अब यहाँ पर फल दो, जो फल देना कार्य है, जो क्रिया है, वह रमेश के लिए हो रही है, इसलिए रमेश क्या हुआ? संप्रदान हुआ।
तो रमेश क्या हुआ? संप्रदान हुआ, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति हो गई, यह चतुर्थी कारक हो गया, ठीक है। इसलिए रमेशाय फलम ददातु, यहाँ पर रमेश शब्द का चतुर्थी का एक वचन का प्रयोग हुआ है, इसलिए यहाँ पर आया रमेशाय फलम ददातु, रमेश को फल दो, ठीक है। ये है संप्रदान कारक। संप्रदान का कारक का सीधा सा मतलब होता है, आपको चिन्ह बताया गया है के लिए, जहाँ पर देखिए रमेश के लिए, के लिए चिन्ह हो अर्थात, और जहाँ पर कोई, जहाँ पर के लिए चिन्ह हो वहाँ पर संप्रदान कारक होता है। अतः और जहाँ दान जो क्रिया है, जो कार्य है जिसके लिए किया जाता है, वह वहाँ पर संप्रदान कारक होता है। मतलब देना क्रिया जिसके लिए की जाती है वहाँ संप्रदान कारक होता है। इसलिए यहाँ पर बना है रमेशाय फलम ददातु। तो ऐसे ही वाक्य में जहाँ आपको दान आदि कार्य क्रिया दिखे या के लिए चिन्ह दिखे तो वहाँ आपको संप्रदान का प्रयोग करना है, संप्रदान कारक होगा और वहाँ पे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करना है। धन्यवाद।